मुसलमान लोग विरोध कर रहे हैं कि नहीं ये हमारे इस्लाम के खिलाफ है, ये है वो है, मौलाना लोग इस्लाम खत्म हो जाएगा। अरे इस्लाम खत्म हो जाएगा, अच्छा इस्लाम खत्म हो जाएगा, हम बोल देंगे तो मुसलमान लोग हमारे खिलाफ हो जाएगा।
दोस्तों, यूनिफॉर्म सिविल कोड पर जगह जगह अब बहस जो है वो देखने को मिल रही है, जहां भारतीय जनता पार्टी द्वारा यूनिफॉर्म सिविल कोड मुसलमानों के खिलाफ है ये समझाने में पूरी तरीके से नाकाम साबित हो रही है, तो भारतीय जनता पार्टी ने अपने जो मुस्लिम चेहरे हैं उन्हें आगे कर दिया है और कुछ ऐसे मुस्लिम चेहरों को सामने किया गया है जिनको लोग सुनते हैं और जिस तरीके से वो उसके ऊपर असर डाल सकते हैं और ये बता सकते हैं कि देखिए आपको इस तरीके से बातों को समझाना है कि यहां सिर्फ नुकसान मुसलमानों का होगा। और इसी काम को अंजाम देने का कोशिश जो है वो खास तौर पर की गई है। स्क्रीन पर देख रहे तस्वीर को आप, खान सर जिन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड पर अपना ज्ञान दिया और ज्ञान ऐसा दिया और उस ज्ञान को सुनने के बाद हर कोई यही कहता हुआ दिखाई दिया कि ये तो हर दिन व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से आया हुआ ज्ञान है, जिसे खान सर जो हैं अपने यूट्यूब चैनल पर परोसते हैं। और यूनिफॉर्म सिविल कोड पर भी खान सर ने अपने यूट्यूब चैनल के जरिए इसी तरीके से मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने का काम किया है। पहले इस video पर नजर डाल लीजिए।
तो समान दंड संहिता थी उसे मान लिया। दंड संहिता में भी तो आप कहिए कि मुसलमानों का दंड कानून अलग रखिए। अगर ऐसा कर देंगे तो आप भी पढ़े होंगे कि सबसे टफ कानून सऊदी अरब का है, आधा मुसलमान कटा के फेंका जाएंगे लोग अगर इस्लामिक कानून लगा दीजिए तो। बहुत टफ कानून है इस्लाम का कानून वहां पे। तो वहां पे उनका इस्लाम नहीं खतरे में आया, वहां कोई मौलाना साहब विरोध नहीं किए। लेकिन ब्याह का जब कानून आ गया तो ना हमारा इस्लाम का अलग कानून है, ब्याह में 2 गो ब्याह करेंगे 3 तलाक देंगे, सुप्रीम कोर्ट धो दिया यहाँ पर। और हम गारंटी कहते हैं कि गवर्नमेंट लेके चली आएगी यूनिफॉर्म सिविल कोड, पक्का लेके चली।
आपने video का वो अंश सुना कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है इस्लाम खतरे में आ जाएगा, मौलाना मौलवी कहते हैं। यहां एक भी उलेमा या कोई एक भी मुसलमान ऐसा दिखाएं जिसने ये कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड से इस्लाम जो है वो खतरे में आ जाएगा। और फिर इसके बाद ये अपनी डेफिनेशन को समझाते हैं कि यहां चोरी करते हैं तो आईपीसी का कानून मानते हैं, वहां इस्लाम नहीं दिखता।
ये कहना है खान सर का, जिन्होंने अपने video में जम करके UCC के बहाने मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने का काम किया है। क्या कुछ कहा है खान सर ने, एक बार इस रिपोर्ट पर भी नजर डालते हैं। दोस्तों, समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड पर जाने माने यूट्यूबर खान सर की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध करने वाले मुसलमान, खासतौर से मौलानाओं को आईना दिखाने का काम किया है। यूनिफॉर्म सिविल कोड के पक्ष में उन्होंने जोरदार दलीलें भी रखी, साथ ही याद दिलाया कि कैसे मौलाना और मौलवियों ने सुविधा के लिए दंड के मामले में शरिया कानून से दूरी बनाकर आईपीसी को मान लिया है। खान सर ने कहा कि तब उन्हें इस्लाम खतरे में नहीं दिखता। बड़े तल्ख लहजे में उन्होंने ये बातें कही हैं। साथ ही उम्मीद जताई है कि सरकार UCC को जरूर लागू करेगी और UCC एक फायदेमंद सौदा है। UCC पर खान सर का video तेजी से viral हो रहा है। इस video में उन्होंने बड़ी तलखी के साथ UCC विरोधियों की क्लास लगा दी है। ये उन लोगों को खुश करने के लिए बातें लिखी गई हैं। उन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध करने वाले भारतीय मुस्लिमों के रवैये पर सवाल खड़े कर दिए हैं। इसके लिए उन्होंने शरिया कानून का उदाहरण दिया है। खान सर बोले कि UCC का विरोध करने वाले मुसलमान इससे इस्लाम के लिए खतरा बता रहे हैं। ये बात बेतुकी है। अनुच्छेद 25 के तहत इस्लाम का कानून है कि अगर कोई चोरी करे तो उसके हाथ काट दो, चोरी करते हैं तो भारतीय दंड संहिता आईपीसी मान लेते हैं। वहां मुसलमानों को इस्लाम नहीं दिखाई देता। इस्लामिक कानून में मौत का बदला मौत, हाथ का बदला हाथ है। मौलानाओं ने इस्लाम में आईपीसी समान दंड संहिता की खुशी खुशी मान लिया है। दंड के मामले में क्यों नहीं कहते कि मुसलमानों का कानून अलग रखें? ऐसा होगा तो मौलाना और कट्टरपंथी जानते हैं कि सबसे सख्त कानून सऊदी अरब का ही है। वहां उनका इस्लाम खतरे में नहीं आया है, वहां किसी ने विरोध नहीं किया है। जाने माने यूट्यूबर खान सर आगे बोलते हैं कि जब बात महिलाओं की शादी की आती है तो मौलानाओं को याद आ जाता है कि उन्हें याद आ जाता है कि शादी में इस्लाम का अलग कानून है, वहां वे चीख चीख कर बोलेंगे ब्याह में इस्लाम का कानून अलग है, 2 ब्याज करेंगे, 3 तलाक देंगे। खान सर ने कहा कि वे गारंटी के साथ कहते हैं कि सरकार यूनिफॉर्म सिविल कोड जरूर लागू करेगी। खान सर का यह video ऐसे समय में आया है जब UCC पर चर्चा गर्म है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भी इसकी पैरवी कर चुके हैं। इस तरह की अटकलें भी हैं कि सरकार संसद के आगामी मानसून सत्र में इसे लेकर बिल पेश करेगी। और खान सर पटना के रहने वाले हैं, वे यूट्यूबर हैं, पर ऑनलाइन क्लासेस देते रहते हैं। अपने पढ़ाने के रोचक अंदाज के कारण जो है वो मुसलमानों के खिलाफ जमकर जहर उगलने का काम भी करते हैं। उनका जन्म उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में हुआ था, जिसकी तस्वीरें तो लोगों के सामने हैं, पर जिस तरीके की तीखी टिप्पणी की गई है मुस्लिम विरोधी, इस्लाम विरोधी, के मौत का बदला मौत, आंख का बदला आंख, हाथ का बदला हाथ, ये कहीं इस्लाम में नहीं लिखा गया है। जिस तरीके की भाषा का इस्तेमाल यूनिफॉर्म सिविल कोड के बहाने मुसलमानों को बदनाम करने का खान सर ने ठेका लिया है। और जब ये तस्वीरें खान सर द्वारा सामने आई हैं तो लोगों की प्रतिक्रिया भी इस पर तेज हो गई। जहां एक लेमो गुप्ता लिखते हैं कि UCC पर खान सर की प्रतिक्रिया के बारे में बताने के लिए धन्यवाद, लेकिन मुझे ये समझने में थोड़ी गड़बड़ी हो रही है कि आपका मतलब क्या है। धर्म और कानून की बारे में आपकी ख्यालात सुनना चाहूंगा। अगर आप जर्मन मालिक की तरह नहीं है तो आप हिटलर शाही में यकीन नहीं रखते हैं तो खुलकर इस पर अपनी बात रखें। अच्छा, आपको अंतरजातीय शादी पर या उसके नियमों पर क्या बोलना है? ज्ञान थोड़ा बढ़ा लो यार। बात खान सर और UCC की है, इस्लाम धर्म की नहीं है। जहां लोग उनसे ये सीधा सवाल कर रहे हैं कि आपने UCC पर अपनी डेफिनेशन जो है वो इस्लाम विरोधी बताई है, पर यहां बात UCC पर इस्लाम और मुसलमानों की नहीं है, जो आपने अपनी गंदगी दिमाग की जाहिर की है। इसी के साथ साथ एक ब्रेव हार्ट लिखते हैं, यही होता है जब आपके पास आधा ज्ञान हो। ये बच्चों को आरएसएस का एजेंट बनना सिखा रहा है। इसी के साथ साथ लोगों ने कहा, एक शदाब खान लिखते हैं, ये बुड़बक है, इसे क्या पता, ये फर्जी खान सर है। बेचारे की जरबी रोजी रोटी पर संकट आता है, अपने बाप दादाओं को याद कर लेता है और इसे कुछ व्यूज मिल जाते हैं। एक योगेंद्र लिखते हैं कि खान सर समझते हैं कि UCC की उपयोगिता मौलाना और मौलवी तो चाहेंगे कि UCC नहीं आए क्योंकि उनकी दुकान में मंदी आ जाएगी। सेकुलरिज्म का मतलब सभी के लिए एक कानून है। एक जैकिस बैग लिखते हैं, खान सर जो आधा अधूरा ज्ञान फैलाने का काम करते हैं, लगता है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से ज्ञान प्राप्त करते हैं। जैसे कि इन्होंने कहा महिला को बीच बाजार पत्थर से मारते हैं, ये भी अधूरा ज्ञान था, ये पुरुष और महिला दोनों के लिए है। अगर आप इस्लाम की दुहाई दे रहे हैं तो आपको दोनों चीजों को सामने रख करके बोलना चाहिए था। तो वहीं एक खान सर लिखते हैं कि उन्होंने इस्लाम में जो भी सजा का जिक्र किया है वे इस्लाम में नहीं है बल्कि इस्लामिक देशों में है। मिस्टर खान आरएसएस के पिट्ठू हैं जो हमेशा अपना आधा अधूरा ज्ञान दिखाते हैं। जिन जिन चीजों का जिक्र किया है लोग खुद खान सर के इस video में कमेंट करके उन्हें ये बता रहे हैं कि जो चीज को आप बता रहे हैं वो इस्लामिक देश का कानून है। इस्लाम में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा गया जो आप UCC के बहाने इस्लाम धर्म को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। हर एक तस्वीर आपके साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।